आज मैं बात करूंगा आपसे प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर्स के बारे में। क्या आप जानते हैं जिस व्यक्ति को प्लान प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं, जिसको आप अपने साथ ज्वाइन करवाना चाहते हैं, क्या है उस व्यक्ति का PMF, primery motivating factor? ये क्या चीज है और ये कौन-कौन से होते हैं और इनको जानने के बाद किस तरह से आपकी प्रेजेंटेशन में चार चांद ले सकते हैं, आज के इस वीडियो में आप जानेंगे। अंत तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। My name is Naressh Kumar Saini. I am a brain train coach and I am a founder of Brain Train Mission, where I am on the mission to help 100,000 direct sellers to become a millionaire. If you are the direct seller, then click the subscribe button right now below this video and become a part of my Brain Train Mission community. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप PMF को जानकर अपने प्रोस्पेक्ट को अट्रैक्ट कर सकते हैं, उसको ज्वाइन करवा सकते हैं, उसके पेन पॉइंट को जाने, उसको सही सॉल्यूशन दे। ये सब कुछ संभव हो सकता है अगर आप प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर्स के बारे में अच्छे से एनालाइज करें, अच्छे से इसको समझें और इसको लागू करें अपने प्लान प्रेजेंटेशन के दौरान। चलिए मैं आपको बताता हूं कुछ प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर्स जिसके माध्यम से आपको पता लगेगा कि कौन से वो मुख्य घटक होते हैं, कौन से वो मुख्य कारण होते हैं जिसकी वजह से ज़्यादातर लोग नेटवर्क मार्केटिंग और डायरेक्ट सेलिंग को ज्वाइन करना पसंद करते हैं। First of all, extra income. Second one, extra money. Third, personal development. Fourth, make a new friends. Fifth, early retirement. Sixth, own business. Seventh, help others, charity. Next one, money freedom. And last but not least, leave a legacy. ये वो प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर होते हैं जिसकी वजह से लोग आपके साथ कनेक्ट करेंगे, आपके बिजनेस में आएंगे और आपके साथ लॉन्ग टर्म में बिजनेस को बिल्ड करने के लिए तैयार होंगे। लेकिन अपनी प्लान प्रेजेंटेशन देने से पहले, अपने प्रोडक्ट और सर्विस को एंडोर्स करने से पहले, जिस तरह का उनका प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर है उसी तरह की बात आप, आपको उनसे करनी होगी। अगर कोई अर्ली रिटायरमेंट चाहता है और ये उसका प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर है और आप उसको उसी के बारे में गाइड कर रहे हैं, यस my dear friends, अगर आप डायरेक्ट सेलिंग में आते हैं, नेटवर्क मार्केटिंग में आते हैं, तो 3 से 5 साल काम करने के बाद आप अपने काम से रिटायरमेंट ले सकते हैं और ज़िंदगी भर आप अपने ड्रीम्स को, अपने हॉबीज़ को एंजॉय कर सकते हैं। फिर आपको पैसे के लिए काम नहीं करना होगा, फिर आप अपनी खुशी के लिए, लोगों की मदद करने के लिए और अपनी लाइफ को एंजॉय करने के लिए इस काम को कंटिन्यू कर सकते हैं। इस तरह से अगर आप प्राइमरी मोटिवेटिंग फैक्टर को समझकर उसके अकॉर्डिंग प्लान प्रेजेंट करेंगे तो आपके रिजल्ट जो हैं वो मल्टीप्लाई हो जाएंगे। इस तरह से आप अपने प्रोस्पेक्ट के, अपने न्यू कंसल्टेंट के प्रॉब्लम को एनालाइज करके उनको राइट सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं, उनके पेन पॉइंट को समझ के उनको सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं, तो वो आपके साथ हंड्रेड परसेंट ज्वाइन भी करेंगे और किसी भी हाल में, किसी भी काल में वो आपके साथ हमेशा बने रहेंगे। आपका उनके साथ जो कनेक्ट है वो बहुत ही बेजोड़ होगा। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारे ये प्रयास कैसे लग रहे हैं। साथ ही साथ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much. Be healthy, be wealthy, take care. जय हिंद, वंदे मातरम।